हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट फार्माकोथेराप्यूटिक, जिसका चैप्टर नंबर एट इन्फेक्शियस डिसीज़ के बारे में बात करेंगे और जितनी भी डिसीज़ आपकी इन्फेक्शियस डिसीज़ में होंगी उनको सबको कवर करेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना, अपने कॉलेज ग्रुप में वीडियो को शेयर कर देना। और अगर आपको मेरे व्हाट्सअप ग्रुप से ऐड होना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है और उसके बाद स्क्रीन पर मेरा नंबर भी लिखा हुआ है। अभी तक जितना हमने पढ़ा दिया है आपको एक बार में सब सेंड कर दिया जाएगा पीडीएफ 199 पे के बाद। उसके बाद आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और नेक्स्ट पीडीएफ जो भी होंगी वह आपको ग्रुप से प्रोवाइड होती रहेंगी। तो दोस्तों बात करते हैं इन्फेक्शियस डिसीज़ में, यानी जो सबसे पहले डिसीज़ आपकी ट्यूबरक्लोसिस है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे यानी इन्फेक्शियस डिसीज़ होता क्या है। देखिए वह डिसीज़ जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा होता है, यानी जो भी डिसीजेज होती हैं वह माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा होती हैं, जैसे वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, फंगाई हो गया, प्रोटोजोआ हो गया। इनके कारण जो हमारी बॉडी के अंदर डिसीज़ होती हैं उनको ही इन्फेक्शियस डिसीज़ कहा जाता है। और दोस्तों यानी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं या हमारी बॉडी के अंदर इंटर करते हैं उसके बाद बहुत ज़्यादा डिसीजेस को कॉज करते हैं। तो पहले डिसीज़ है आपकी ट्यूबरक्लोसिस, यानी ट्यूबरक्लोसिस क्रोनिक इन्फेक्शियस डिसीज़ होती है। दोस्तों जो ट्यूबरक्लोसिस होती है ये एक बार में नहीं होती है, धीरे धीरे हमारी बॉडी के अंदर होती है, डिसीज़ बनना स्टार्ट होती है, जो प्राइमरी रूप से लंग के पैरेन्काइमा को अफेक्टेड करते हैं, यानी जो हमारे लंग्स होते हैं उनको ये अफेक्टेड करते हैं। आपको इतना याद रखना है कि जो ट्यूबरक्लोसिस होती है ये एक क्रोनिक इन्फेक्शियस डिसीज़ होती है और इसमें जो बैक्टीरिया होता है वह लंग्स को अफेक्टेड करता है, जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से होती है, यानी इसका बैक्टीरिया होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। या आपकी ट्यूबरक्लोसिस किसके कारण होती है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। इतना आपको याद रखना है। मल्टीपल चॉइस में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको अच्छे से इसको हम बता देना है। और ट्यूबरक्लोसिस बॉडी के किसी पार्ट में हो सकती है, जैसे लिम्फ नोड्स हो गए, बोन्स हो गई, किडनी हो गई। यानी जो ट्यूबरक्लोसिस होती है ये बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकती है, लिम्फ नोड्स में हो सकती है, बोन्स में हो सकती है, किडनी में हो सकती है। तो दोस्तों ये आपका छोटा सा इंट्रो है ट्यूबरक्लोसिस का कि ट्यूबरक्लोसिस क्या होती है और किसके कारण ट्यूबरक्लोसिस डिसीज़ होती है। और उसके बाद टाइप्स ऑफ टीबी, यानी टीबी इसको शॉर्ट में बोल रहे हैं क्योंकि ये ट्यूबरक्लोसिस है, कॉमन यानी कॉमन लैंग्वेज में टीबी कहा जाता है। और दोस्तों तो आपकी यानी टीबी के टाइप्स कितने होते हैं? टू टाइप्स की होती है टीबी। तो पहला हो गया आपका प्राइमरी टीबी और दूसरा हो गया आपका सेकेंडरी ट्यूबरक्लोसिस।
तो प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस क्या होता है? यानी जिसको पहली बार ट्यूबरकुलोसिस होती है उसको प्राइमरी टीबी कहा जाता है। यानी कोई पर्सन है उसको पहली बार ट्यूबरकुलोसिस डिसीज़ हुई है तो उसको कहा जाएगा प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस। और सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस क्या होती है? जब दोबारा किसी पर्सन को ट्यूबरकुलोसिस हो जाती है, यानी दोबारा से किसी पर्सन को ट्यूबरकुलोसिस हो जाती है तो इसको सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है। और उसके बाद बात करेंगे जो आपका ट्यूबरकुलोसिस है, इसकी इटियोलॉजी के बारे में बात करेंगे। इटियोलॉजी में यह बताया जाता है कि जो आपकी डिसीज़ है किस कारण से होती है और पैथोजेनेसिस में किस प्रकार से डिसीज़ होती है यह पैथोजेनेसिस में बताया जाता है। तो इटियोलॉजी में ट्यूबरकुलोसिस में क्या लिखा हुआ है? देखिए, droplet of an infected person, यानी इन्फेक्टेड पर्सन के ड्रॉपलेट्स के कारण हो सकती है ट्यूबरकुलोसिस। और उसके बाद काउ मिल्क अनपाश्चराइज्ड लेने पर, यानी जो काउ का मिल्क होता है उसको बिना उबाले आप ले रहे हैं तो जिस कारण जो है आपको ट्यूबरकुलोसिस के सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, ये एक कारण होता है। और उसके बाद weak immunity due to disease, यानी डिसीज़ के कारण वीक इम्यूनिटी होने पर, यानी आपकी यानी किसी भी डिसीज़ के कारण आपकी इम्यूनिटी वीक है तो जिस कारण माइकोबैक्टीरियम जो ट्यूबरकुलोसिस है वह आपकी बॉडी में आ सकता है और उसके बाद ट्यूबरकुलोसिस डिसीज़ को कर सकता है। और लेक ऑफ न्यूट्रिएंट्स, अगर बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी और उसके बाद हमारी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी अच्छी नहीं होगी तो जिस कारण ट्यूबरकुलोसिस डिसीज़ हो जाएगी। ये आपके कुछ रीजंस हैं, इनके बारे में आप अच्छे से इनको देख सकते हैं। यानी droplet of any infected person, किसी पर्सन यानी जिसको ट्यूबरकुलोसिस है उसके ड्रॉपलेट्स के कारण हो सकती है ट्यूबरकुलोसिस दूसरे पर्सन को। काउ मिल्क अनपाश्चराइज्ड लेने पर, weak immunity due to disease, किसी डिसीज़ के कारण आपकी इम्यूनिटी वीक है इस कारण हो सकती है ट्यूबरकुलोसिस। और दोस्तों लैक ऑफ न्यूट्रिएंट, यानी आपकी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स की कमी होने के कारण भी हो सकती है। फिर बात करेंगे पैथोजेनेसिस के बारे में कि पैथोजेनेसिस क्या है। तो देखिए इसमें पैथोजेनेसिस हमने चार्ट के द्वारा बनाई है, यानी टू टाइप की पैथोजेनेसिस है इसमें। सबसे पहले क्या होगा, एंट्री ऑफ माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, यानी हमारी बॉडी के अंदर सबसे पहले जो यानी बैक्टीरिया होता है ट्यूबरकुलोसिस का वह इंटर करेगा। और इंटर करने के बाद जो हमारे माइक्रोफेजेस होते हैं, बॉडी के अंदर माइक्रोफेजेस प्रेजेंट होते हैं, उस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस को इंगल्फ कर लेंगे, यानी अपने अंदर उसको इंगल्फ कर लेंगे, यानी रख लेंगे, कवर कर लेंगे उसको। जो बैक्टीरिया आएगा आपका माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, तो जो हमारी बॉडी के अंदर माइक्रोफेगस फेजेस होते हैं वह उसको क्या करेंगे, इंगल्फ कर लेंगे। और इंगल्फ करने के बाद आपकी जो ट्यूबरकुलोसिस डिसीज़ है वह टू स्टेप में बनती है। देखिए एक हो गया आपका प्राइमरी टीबी, एक हो गया सेकेंडरी टीबी। तो सेकेंडरी के बारे में बाद में बात करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं प्राइमरी टीबी। तो आपके जो मैक्रोफेजेस हैं उन्होंने बैक्टीरिया को इंगल्फ कर लिया। इंगल्फ करने के बाद प्राइमरी टीबी किस प्रकार से होती है? देखिए, अगर आपका इम्यून सिस्टम वीक है, यानी आपका इम्यून सिस्टम वीक है, और जब इम्यून सिस्टम वीक होगा तो जो बैक्टीरिया आएगा माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, उसका क्या काम होगा? वह वहाँ पर आकर यानी मैक्रोफेजेस से आकर यानी वहाँ जो जिसको जहाँ पर आपको यानी बनाना है, जहाँ पर उसको ट्यूबरकुलोसिस करना है, जहाँ पर अपना मल्टीप्लिकेशन करना है, तो वह बैक्टीरिया जो है वहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करने लगता है। मैक्रोफेजेस से अंदर मल्टीप्लिकेशन होने लगेगा बहुत ज़्यादा। तो उसके बाद क्या होगा? फॉर्मेशन ऑफ ग्रेनुलोमा, ग्रेनुलोमा का फॉर्मुलेशन होने लगेगा, यानी बैक्टीरिया होता है उसके गुच्छे बनने लगेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा वह मल्टीप्लिकेशन करेगा और मल्टीप्लिकेशन करने के बाद तो दोस्तों यानी वहाँ पर जो है गुच्छे बन जाएंगे और उसके बाद लंग्स में कैविटी बन जाती है और धीरे धीरे क्या होता है, लंग्स में कैविटी बन जाएगी और उसके बाद वह लंग्स में इंटर कर जाता है। जो बैक्टीरिया होता है वह लंग्स में इंटर कर जाता है क्योंकि उसका मल्टीप्लिकेशन बहुत ज़्यादा हो चुका होता है। और फिर उसके बाद इन्फेक्टेड पर्सन शो सिम्टम, यानी लंग्स में कैविटी बनने के बाद जो पर्सन होता है यानी लंग्स में वह बैक्टीरिया पहुंच जाते हैं, जिसके बाद जो पर्सन होता है धीरे धीरे सिम्टम्स शो करने लगता है, यानी प्राइमरी टीबी के। तो प्राइमरी टीबी में आप क्या लिखेंगे? वीक इम्यून सिस्टम होने के कारण बैक्टीरिया मल्टीप्लिकेशन करेगा, मल्टीप्लिकेशन करने के बाद फॉर्मेशन ऑफ ग्रेनुलोमा, ग्रेनुलोमा का फॉर्मेशन होगा और उसके बाद लंग्स में कैविटी बन जाएंगी, जो लंग्स है उसमें कैविटी बन जाएंगी। इन्फेक्टेड पर्सन शो सिम्टम्स, जो इन्फेक्टेड पर्सन होता है वह जो है आपके यानी सिम्टम्स शो करने लगेगा। तो इस प्रकार से प्राइमरी टीबी होती है। और उसके बाद सेकेंडरी टीबी किस प्रकार से होती है? देखिए सेकेंडरी टीबी होती है अगर किसी पर्सन का इम्यून सिस्टम जो है स्ट्रांग है, तो यानी पहले से ही उसको टीबी हो चुका है, प्राइमरी टीबी हो चुका है, ट्रीटमेंट में ले चुका है, तो उसका इम्यून सिस्टम पहले से स्ट्रांग होगा उस बैक्टीरिया के प्रति। तो अगर उसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है और वह बैक्टीरिया दोबारा से आता है, तो उसके बाद जो बैक्टीरिया दोबारा से आएगा तो वह क्या करेगा, पहले तो रेस्ट फेज में रहेगा, यानी उसने इंटर कर लिया, मैक्रोफेजेस में आ गए दोबारा से, तो उसके बाद क्या किया उसने, वह रेस्ट फेज में पड़ा रहेगा, कई महीने पड़ा रहेगा, बैक्टीरिया को कोई मतलब नहीं रहेगा। फिर उसके बाद क्या करेगा, जैसे ही आपका इम्यून सिस्टम थोड़ा वीक होगा, अगर आपको कोई डिसीज़ हो जाएगी, अदर डिसीज़ हो जाएगी, जैसे ही आपका इम्यून सिस्टम वीक होगा और वह बैक्टीरिया जो है एक्टिव हो जाएगा, और वह बैक्टीरिया एक्टिव होगा तो आपके जो सेकेंडरी टीबी के यानी जो भी सिम्टम्स होते हैं वह शो होने लगेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से इसकी पैथोजेनेसिस आप एग्ज़ाम के अंदर लिखेंगे तो आपको अच्छे मार्क मिलेंगे और उसके बाद आपकी तैयारी भी अच्छी होगी और आपको समझ में भी जल्दी आ जाएगा।
फिर बात करेंगे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के, नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट के और फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट के बारे में बात करेंगे। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में आपको क्या पढ़ना होता है? देखिए दोस्तों, जो भी डिसीज़ के यानी सिम्टम्स होते हैं, लक्षण होते हैं, उसको आपको पढ़ना होता है। तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में जैसे खांसी आना, फीवर हो गया, थकान महसूस होना, वेट लॉस यानी वज़न कम हो जाना, चेस्ट पेन, ब्रीथ लेने में प्रॉब्लम होना यानी सांस लेने में प्रॉब्लम होना होना और लॉस ऑफ एपेटाइट यानी भूख समाप्त हो जाना। तो ये सिम्टम्स होते हैं आपके ट्यूबरकुलोसिस के। और नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट क्या करना है, पेशेंट को सेपरेट रूम में रखना है, जो पेशेंट होता है उसको सेपरेट रूम में रहना है। ही शुड बियर मास्क, उसको मास्क पहनकर रहना है। पेशेंट को हेल्दी न्यूट्रिशन लेना है, जो भी पेशेंट होता है उसको हेल्दी न्यूट्रिशन लेना है। और पेशेंट को अपने पास टॉवल, हैंडकरचीफ यानी जो आपका यानी रूमाल होता है उसको रखना है, टॉवल को रखना है। अगर उसको खांसी आती है तो उसको साथ में रखना होगा। पेशेंट को यानी अच्छी डाइट लेनी होगी और मास्क भी पहन के रखना होगा जिससे दूसरा पर्सन अफेक्टेड ना हो उस डिसीज़ से, क्योंकि दोस्तों ये आपकी डिसीज़ बहुत जल्दी फैल जाती है। तो ये आपके हो गए नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट। इसको आप अपने पास से भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं जो हमने लिखा है उसी को आप लिखें। आप अपने पास से लिखेंगे तो आपका क्वेश्चन भी बढ़िया बन जाएगा और उसके बाद मेरे कुछ पॉइंट्स ऐड करेंगे तो वह आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों देखिए, कंटेंट कम नहीं है, अगर आप इतना पढ़ेंगे तो आपका एग्ज़ाम के अंदर बहुत अच्छा मार्क्स आएगा। आप परेशान ना होइए, इतना आप पढ़ लीजिए और जब एग्ज़ाम में आप जब बैठेंगे तो आपके मार्क्स अच्छे आएंगे और आप अच्छे से पास भी हो जाएंगे। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में यानी फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट वह होता है जिसमें ड्रग का यूज़ किया जाता है, जैसे आइसोनियाजिड हो गई ड्रग, पायराजीनामाइड हो गई, स्ट्रेप्टोमाइसिन हो गई। और उसके बाद जो आपका सेकेंड लाइन ड्रग्स होती हैं जैसे थियासीटाजोन हो गई और पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड हो गई, केनामाइसिन हो गई। ये ड्रग जो होती हैं ये आपकी यानी ट्यूबरकुलोसिस डिसीज़ में यूज़ की जाती हैं। कुछ फर्स्ट लाइन ड्रग्स होती हैं, कुछ सेकेंड लाइन ड्रग्स होती हैं। तो दोस्तों आपकी ट्यूबरकुलोसिस वाली डिसीज़ कंप्लीट होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, अपने कॉलेज ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दीजिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया करो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।